Hell friends, Mai Dharmendra अपने YouTube channal AMAZING Pathshala में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम UP board high school English की text book के अंतर्गत इसके दूसरे chapter a letter to God के दूसरे पार्ट का अध्ययन करेंगे। दोस्तों यदि आपने इस चैप्टर के पहले पार्ट को नहीं देखा है या आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जब भी मैं अगला वीडियो upload करूं आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। आइए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। It is really getting bad now, exclaimed the man. I hope it passes quickly. तो रियली मीन्स सचमुच, गेटिंग मतलब होना होता है, बैड now मतलब बैड मीन्स बुरा, now means अब, एक्सक्लेम मतलब चीखा या चिल्लाया, the man मतलब व्यक्ति अर्थात Lencho. It is really getting bad now, यह सचमुच अब बुरा हो रहा है। एक्सक्लेम the man, व्यक्ति अर्थात लेंचो ने चिल्लाते हुए चीखते हुए कहा। I hope it passes quickly, hope means आशा करना या उम्मीद होता है, पासेस मतलब गुजर जाना या बीत जाना, क्विकली मतलब शीघ्र या जल्दी। I hope it passes quickly, मैं आशा करता हूँ कि यह अर्थात जो ओले पड़ रहे हैं यह जल्द ही समाप्त हो जाएंगे, अर्थात ओले पड़ना बंद हो जाएंगे। It did not pass quickly, pass मतलब गुजरना या बीतना होता है, क्विकली मतलब शीघ्र, यह शीघ्र बंद नहीं हुआ अर्थात ओले पड़ना बंद नहीं हुआ। For an hour the hail rained on the house, the garden, the hill side, the cornfield, on the whole valley. For an hour मतलब एक घंटे तक, हेल मतलब पड़ते रहे या बरसते रहे, हाउस मीन्स घरों पे, गार्डन मीन्स बगीचा होता है, हिल साइड मीन्स पहाड़ी क्षेत्र या पर्वतीय क्षेत्र, कॉर्नफील्ड मतलब अनाज के खेत, ऑन the whole valley मतलब पूरी घाटियों में। For an hour the hail rained on the house मतलब एक घंटे तक ओले घरों, बगीचों, पहाड़ी क्षेत्रों, अनाज के खेतों और पूरी घाटियों में पड़ते रहे या बरसते रहे। The field was white as if covered with salt. Field means खेत होता है, वाइट मीन्स सफ़ेद, एज if मानो कि, जैसे कि, कवर्ड मीन्स ढक दिया गया हो, विथ सॉल्ट मीन्स नमक। The field was white, खेत सफ़ेद हो गया था, मानो कि या जैसे कि उसे नमक से ढक दिया गया हो, अर्थात इतने अधिक ओले पड़ते हैं कि उसका पूरा फसल ओलों से ढक जाता है, अर्थात पूरा वाइट हो जाता है, सफ़ेद हो जाता है।
Not a leaf remained on the trees. Leaf means पत्ता, रिमेन्ड मीन्स बचना या शेष रहना, ऑन the trees मतलब वृक्षों पर। Not a leaf remain on the trees यानी वृक्षों पर एक भी पत्ते नहीं बचे, अर्थात वृक्षों पर भी ओले पड़ गए। The corn was totally destroyed. Corn means फसल होता है, टोटली मतलब पूर्ण रूप से, डिस्ट्रॉयड मतलब नष्ट हो गई, समाप्त हो गई। The corn was totally destroyed, फसल पूरी तरह से नष्ट हो गई। The flower were gone from the plants. Flower means फूल होता है, गॉन मीन्स जा चुके थे अर्थात गिर चुके थे, झड़ चुके थे, प्लांट्स मीन्स पौधों से। The flower were gone from the plant, पौधों से फूल जा चुके थे अर्थात गिर गए थे। Lencho's soul was filled with sadness. तो लेंचोज मतलब लेंचो की, साउल मतलब आत्मा, फिल्ड मतलब भर गया, विथ सैडनेस मतलब दुख या निराशा होता है। तो Lencho's soul was filled with sadness, Lencho की आत्मा दुख से भर गई थी। When the storm had passed he stood in the middle of the field and said to his sons. When मतलब जब, the storm is तूफान होता है, हैड पास्ड मतलब गुजर गया अर्थात बंद हो गया, स्टूड मीन्स खड़ा होकर, मिडल मीन्स बीच होता है, फील्ड मीन्स खेत, सेड मीन्स कहा, सन्स मीन्स पुत्रों से। Lencho soul was filled with sadness, Lencho की आत्मा या मन दुख से भर गया। When the storm had passed, जब तूफान बंद हो गया अर्थात तूफान या तेज हवाएं चलना बंद हो गई, तो he stood in the middle of the field, वह खेत के बीच में खड़ा हो गया। And said to his son, और अपने पुत्रों से या बेटों से कहा। A plague of locust would have left more than this, the hail has left nothing. This year we will have no corn. Plague means हमला या आक्रमण होता है, लोकस्ट मीन्स टिड्डियों का, लेफ्ट मीन्स छोड़ना, मोर मतलब इससे अधिक, हेल मतलब ओला, लेफ्ट मीन्स छोड़ा, छोड़ दिया, नथिंग मतलब कुछ नहीं, this years मतलब इस वर्ष, नो कॉर्न मतलब कोई अनाज नहीं। तो लेंचो कह रहा है a plague of locust would have, टिड्डियों का यदि आक्रमण होता या टिड्डी दल का हमला होता तो इससे कहीं अधिक बचता। The hail has left nothing, लेकिन ओलो ने कुछ नहीं छोड़ा अर्थात सब कुछ बर्बाद कर दिया। This year we will have no corn, इस वर्ष हम लोगों के पास कोई अनाज नहीं होगा। That night was a sorrowful one, वह रात बहुत ही कष्टप्रद थी या फिर पिछली रात बहुत ही दुखदाई थी।
All our work for nothing, all मतलब संपूर्ण, our work मतलब हमारा कार्य, हमारी मेहनत, फॉर नथिंग मतलब कुछ नहीं, हमारी संपूर्ण मेहनत का कुछ नहीं हुआ, अर्थात हमारी सारी मेहनत बेकार हो गई। There is no one who can help us, तो हु मतलब जो, हेल्प मीन्स मदद करना, अस मीन्स हमारा। तो लेंचो कह रहा है देयर इज नो वन मतलब यहाँ ऐसा कोई नहीं है जो हमारी मदद कर सके। We will all go hungry this year, हम लोग या हम सभी इस वर्ष भूखे ही रहेंगे। But in the hearts of all who lived in that solitary house in the middle of the valley there was a single hope, help from God. But means लेकिन, हर्ट्स मीन्स हृदय होता है, मन होता है, ऑफ ऑल मतलब उन सभी के, हु मीन्स जो, लिव्ड मीन्स रहते थे, इन that, that means उस, सॉलिटरी मतलब अकेले या एकांत, हाउस मीन्स घर होता है, मिडल मतलब बीच या मध्य, वैली मीन्स घाटी, सिंगल मीन्स एकमात्र या अकेला, होप मीन्स आशा या उम्मीद, हेल्प मीन्स मदद होता है, गॉड मीन्स ईश्वर या भगवान। But in the hearts of all, लेकिन उन सभी लोगों के हृदय में जो लोग उस घाटी के बीच में एक अकेले घर में रहते थे, there was a single hope, उनके अंदर अर्थात उन लोगों के मन में एकमात्र आशा या उम्मीद थी, हेल्प फ्रॉम गॉड, ईश्वर से मदद। अर्थात वे सभी लोग जो घाटियों के बीच में उस अकेले घर में रहते थे, उनके मन में एक ही उम्मीद थी, वो उम्मीद थी ईश्वर से मदद की। Don't be so upset even though this seems like a total loss, remember no one dies of hunger. तो don't be so upset, so मतलब इतना अधिक होता है, अपसेट मतलब दुखी या निराश, इवन मतलब यहाँ तक कि दो मीन्स यद्यपि, सिम्स मीन्स प्रतीत होता है या ऐसा लगता है, टोटल लॉस मतलब संपूर्ण हानि या सर्वनाश या पूर्ण नुकसान। तो डोंट बी सो अपसेट, तो इतना भी अधिक निराश या दुखी मत हो, यद्यपि ऐसा लगता है कि यह पूरा नुकसान हो चुका है, पूरी तरह से समाप्त हो चुका है। Remember no one dies of hunger, remember मतलब याद रखो, नो वन मतलब कोई भी नहीं, डाइज मीन्स मरता है, ऑफ हंगर मीन्स भूख या भूखे। तो remember no one dies of hunger, याद रखो कोई व्यक्ति भूखे नहीं मरता। That's what they say, no one dies of hunger. That is what मतलब जैसा कि कहा गया है, no one dies of hunger मतलब भूख, जैसा कि कहा गया है कोई भी भूखे नहीं मरता है।
All through the night Lencho thought only of his one hope, the help of God, whose eyes, as he had been instructed, see everything, even what is deep in one's conscience. All through the night, through मतलब संपूर्ण होता है, पूरा होता है, द नाइट मतलब रात, पूरी रात भर, थॉट मीन्स सोचता रहा, विचार करता रहा, वन होप मतलब एकमात्र आशा या उम्मीद। All through the night Lencho thought, तो पूरी रात भर लेंचो अपनी एकमात्र उम्मीद या आशा के बारे में सोचता रहा, द हेल्प ऑफ गॉड यानी ईश्वर की मदद के बारे में सोचता रहा। Whose eyes as he, whose मतलब जिसकी अर्थात ईश्वर की, आइज मतलब आँखें या दृष्टि, एज मीन जैसा कि, ही हैड बीन इंस्ट्रक्टेड मतलब निर्देशित किया गया था या फिर इसको पढ़ाया गया था, बताया गया था। सी एवरीथिंग मतलब सब कुछ देखती है, इवन मतलब यहाँ तक कि what means जो कुछ, डीप मीन्स गहरा होता है, कॉन्शियस मतलब अंतरात्मा या अंतःकरण। तो whose eyes as he had been, जिसकी आंखें अर्थात ईश्वर की आंखें, जैसा कि लेंचो को यह बताया गया था कि ईश्वर की आंखें या ईश्वर की दृष्टि, सी एवरीथिंग मतलब सब कुछ देखती है, इवन what is deep यहाँ तक कि एक व्यक्ति के अंतःकरण की गहराई में क्या है इसको भी देख लेती है, अर्थात ईश्वर सब कुछ देख लेते हैं अर्थात समझ जाते हैं। Lencho was an ox of man working like an animal in the fields, but still he knew how to write. तो ऑक्स मीन्स बैल होता है, of a man, working means कार्य करना, मेहनत करना, लाइक मीन्स की तरह, एन एनिमल मतलब एक जानवर की तरह, इन द फील्ड्स मतलब खेतों में, बट मीन्स लेकिन, स्टिल मीन्स तो भी, फिर भी, ही न्यू मतलब वह जानता था, हाउ मीन्स कैसे, टू राइट मीन्स लिखना। Lencho was an ox of man, Lencho एक आदमी होते हुए बैल था, working like an animal in the field, वह खेतों में एक जानवर की तरह काम करता था अर्थात बहुत अधिक मेहनत करता था, but still he knew how to write, लेकिन वह लिखना जानता था। The following Sunday at daybreak he began to write a letter which he himself would carry to town and place in the mail. At daybreak मतलब भोर के समय, सुबह सुबह, बिगन मतलब प्रारंभ कर दिया, टू राइट मीन्स लिखना, अ लेटर मतलब पत्र, विच मतलब जिसको, कैरी मीन्स ले जाना, टाउन मीन्स शहर, प्लेस मीन्स रखना या छोड़ना होता है, डालना होता है, मेल मतलब डाक। The following Sunday at daybreak, अगले रविवार सुबह के समय या भोर के समय लेंचो एक पत्र लिखना प्रारंभ कर दिया, which he would himself carry, जिसको वह स्वयं शहर ले जाएगा, एंड प्लेस इन मेल, और इसको डाक में छोड़ेगा।
It was nothing less than a letter to God. Nothing मतलब कुछ नहीं, लेस मतलब कम, then means की तुलना में, ए लेटर टू गॉड मतलब ईश्वर के लिए पत्र। It was nothing less, यह ईश्वर के नाम या ईश्वर के लिए लिखा गया पत्र था और कुछ नहीं था। आगे देखते हैं दोस्तों, God he wrote, if you don't help me my family and I will go hungry this year. God means ईश्वर है भगवान, ही रोट उसने लिखा, if means यदि, यू मतलब आप, हेल्प मीन्स मदद करना, my family मतलब मेरा परिवार, हंग्री मीन्स भूखा, this year मतलब इस वर्ष। तो गॉड ही रोट, उसने अर्थात लेंचो ने लिखा, भगवान if you don't help me, यदि आप मेरी मदद नहीं की, my family and I will go hungry, तो मेरा परिवार और मैं इस वर्ष भूखे ही रह जाएँगे। I need a hundred pesos in order to sow my field again and to live until the crops comes because the hail storm. I need मतलब मुझे आवश्यकता है, हंड्रेड मीन्स सौ, पीसोस मतलब पीसोस, तो, तो यह यूएस डॉलर में जो अमेरिका में डॉलर चलता है उसका सौवां भाग होता है। जैसे भारत में एक रुपये में सौ पैसे होता है, उसी प्रकार अमेरिका में एक डॉलर में हंड्रेड पीसोस होता है। इन ऑर्डर टू मतलब जिससे कि ताकि, सो मीन्स बुआई करना, फील्ड अगेन मतलब दोबारा, लीव मीन्स रहना अर्थात जीवित रहना, अंटिल मीन्स तक, क्रॉप्स मीन्स फसल, कम्स मीन्स आना। If I need a hundred pesos, मुझे हंड्रेड पीसोस अर्थात सौ पीसोस की आवश्यकता है जिससे कि मैं अपनी फसल की दोबारा बुआई कर सकूँ, and to live until the, और अगली फसल आने तक मैं जीवित रह सकूँ अर्थात मैं अपने परिवार का पालन पोषण कर सकूँ, because the hail storm, क्योंकि ओलो ने मेरी फसल को नष्ट कर दिया है। He wrote to God on the envelope, put the letter inside and still trouble went to town. He मतलब वह अर्थात लेंचो रोट मीन्स लिखा, टू गॉड मतलब ईश्वर के लिए या भगवान के लिए, ऑन the envelope मतलब लिफाफे पर, पुट मीन्स रख दिया, लेटर मीन्स पत्र को, इनसाइड मीन्स अंदर होता है, स्टिल मतलब तो भी फिर भी, ट्रबल्ड मतलब दुख या निराशा या परेशान होते हुए, वेंट मीन्स चला गया, टू टाउन मीन्स शहर।
He wrote to God on the, वह अर्थात लेंचो ने लिफाफे पर भगवान के लिए अर्थात टू गॉड लिखा। पुट द लेटर इनसाइड, उसने पत्र को अंदर रख दिया। And still troubled went to town, और फिर भी दुख या निराश होते हुए शहर चला गया। At the post office he placed a stamp on the letter and dropped in into the mail box. Post office मतलब डाक कार्यालय अर्थात डाकघर। ही प्लेस्ड मतलब रख दिया अर्थात लगा दिया, ए स्टैम्प मतलब डाक ticket, on the letter means पत्र पर, एंड ड्रॉप्ड मीन्स छोड़ दिया या डाल दिया, इनटू द मेल बॉक्स मतलब पत्र पेटिका या मेल बॉक्स मतलब डाक। At the post office he placed a stamp on the letter, यानी डाकघर उसने एक पत्र पर एक डाक टिकट लगाया और इसे मेल बॉक्स में डाल दिया अर्थात छोड़ दिया। One of the employees who was a postman and also helped at the post office went to his boss laughing heartily and showed him the letter to God. One of the employees, employees means कर्मचारी होता है, तो कर्मचारियों में से एक, हु मतलब जो, वाज ए पोस्टमैन जो एक डाकिया था, आल्सो मीन्स भी, हेल्प मीन्स मदद करता था, सहायता करता था, वेंट मतलब गया, बॉस मतलब अपने बॉस के पास अर्थात डाकपाल के पास, लाफिंग मीन्स हंसते हुए, हार्टली मतलब मन से होता है, दिल से, सॉफ्ट मतलब दिखाया, हिम मतलब उन्हें अर्थात डाकपाल को जो बॉस थे उसके। One of the employees who was a postman, उन्हीं कर्मचारियों में से एक कर्मचारी जो एक डाकिया था, and also help the post office, जो पोस्ट ऑफिस अर्थात डाकघर में मदद का कार्य करता था या सहायता करने का कार्य करता था, went to his boss laughing heartily, वह हंसते हुए अपने बॉस के पास गया, and showed him to letter to God, और उसने ईश्वर का पत्र उन्हें अर्थात अपने बॉस को दिखाया। Never in his career as a postman had he known that address. Never means कभी नहीं, कैरियर मतलब जीवन होता है, पेशा भी होता है, पोस्टमैन मतलब डाकिया, नोन मतलब जानना, दैट मतलब उस एड्रेस में पता। तो never in his career as a postman यानी वह अर्थात कभी भी अपने पूरे जीवन भर या जब से वो डाकिया का काम करता था कभी भी उस पत्र को नहीं जानता था, अर्थात उसने ऐसा पत्र नहीं देखा था।
The postmaster, a fat amiable fellow, also broke out laughing, but almost immediately he turned serious and tapping the letter on his desk commented. The postmaster मतलब प्रधान डाकिया या डाकपाल, ए फैट मतलब एक मोटा व्यक्ति था, एमिएबल फेलो मतलब प्रसन्नचित्त या खुशमिजाज व्यक्ति, आल्सो मीन्स भी, ब्रोक आउट मतलब तेजी से, लाफिंग मीन्स हंसना होता है। The postmaster a fat यानी डाकपाल या प्रधान डाकिया एक मोटा खुशमिजाज व्यक्ति था, ब्रोक आउट ऑफ लाफिंग वह भी तेजी से अर्थात जोर से हंस पड़ा, बट ऑलमोस्ट मीन्स लगभग, इमीडिएटली मतलब तुरंत ही, टर्न मतलब बदल गया, परिवर्तित हो गया, सीरियस मतलब गंभीर, टैपिंग मीन्स थपथपाते हुए, लेटर मीन्स पत्र को, ऑन his desk मतलब मेज पे, कमेंटेड मतलब टिप्पणी की। But almost immediately he turn, लेकिन अचानक ही वह अर्थात जो प्रधान डाकिया था वह गंभीर हो गया, and tapping the letter on his desk, उसने पत्र को अपने मेज पर रखते हुए टिप्पणी की अर्थात कहा, what faith, I wish I had the faith of the man who wrote this letter. What मतलब क्या, फेथ मतलब विश्वास होता है दोस्तों, ये आश्चर्यजनक या वो आश्चर्य प्रकट कर रहा है। तो what faith मतलब कैसा विश्वास, I wish, wish मतलब इच्छा होता है, फेथ मतलब विश्वास, हु मतलब जो, रोट this letter मतलब इस पत्र को लिखा है। तो प्रधान डाकिया कहते हैं what faith, कितना गहरा विश्वास, I wish मतलब मेरी भी इच्छा है, मेरी भी अभिलाषा है कि मेरी भी इतनी ही आस्था होती जितना कि इस पत्र को लिखने वाले लेखक की है। Starting up a correspondence with God, starting मतलब प्रारंभ कर रहा है, कॉरेस्पॉन्डेंस मतलब पत्र व्यवहार होता है, विथ गॉड। स्टार्टिंग अप मतलब वह अर्थात ईश्वर से पत्राचार कर रहा है, पत्र व्यवहार कर रहा है, अर्थात ईश्वर को पत्र लिख रहा है। So in order to shake the writer's faith in God, the postmaster came up with an idea, answer the letter. So means इसलिए, इन ऑर्डर टू मतलब ताकि, जिससे कि, सेक मतलब डिगाना होता है, डिगाने से मतलब दोस्तों बनाए रखना, राइटर्स फेथ मतलब लेखक के विश्वास को, इन गॉड मतलब भगवान में, पोस्टमास्टर केम अप मतलब आया, आइडिया मीन्स विचार। So in order to shake the writer's faith in God, इसलिए लेखक का ईश्वर के प्रति विश्वास को बनाए रखने के लिए मुख्य डाकिया अर्थात प्रधान डाकिया के मन में एक विचार आया कि आंसर the letter, पत्र का जवाब दिया जाए। But when he opened it, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill, ink and paper.
बट मीन्स लेकिन, व्हेन मतलब जब, ही मतलब वह अर्थात जो बॉस था, ओपन मतलब खोला, इट मतलब इसे अर्थात पत्र को, एविडेंट मतलब साफ या स्पष्ट था, दैट की, टू आंसर मतलब जवाब देना, ही नीडेड मतलब उसे आवश्यकता थी अर्थात लेंचो को आवश्यकता थी, समथिंग मोर, समथिंग मतलब कुछ चीज़ होता है, मोर मतलब अधिक या अत्यधिक, गुडविल मतलब सद्भावना या सहानुभूति, इंक मीन्स स्याही होता है एंड पेपर मीन्स कागज़। बट when he open, जब उसने अर्थात बॉस ने पत्र को खोला तो इट वाज एविडेंट, यह स्पष्ट था या साफ साफ था कि इसे अर्थात लेंचो को सद्भावना, स्याही और कागज़ के अलावा किसी और अन्य चीज़ की आवश्यकता थी, अर्थात उसे पैसे की आवश्यकता थी। But he stuck to his resolution, he asked for money from his employees, he himself gave part of his salary and several friends of his were obliged to give something for an act of charity. But means लेकिन, ही स्टक मतलब अड़ा रहा, अडिग रहा, टू हिज रिजॉल्यूशन मतलब दृढ़ निश्चय होता है। तो दोस्तों जब बॉस ने पत्र खोला तो but he stuck to his resolution, लेकिन वह अर्थात प्रधान डाकिया था वह अपने दृढ़ निश्चय पर अड़ा रहा, अर्थात जो उसने विश्वास कर लिया था, प्रस्ताव कर लिया था, वह उसी पर अडिग रहा। He asked for money, ask मतलब मांगा, मनी मीन्स पैसा या धन होता है, फ्रॉम एम्प्लॉइज, उसने अपने कर्मचारियों से पैसे मांगे। ही हिमसेल्फ गिव मीन्स दिया, पार्ट मीन्स भाग या हिस्सा होता है, सैलरी मीन्स आमदनी या कमाई, और उसने खुद अपनी कमाई का या आमदनी का एक भाग दिया। And several friends of, several means कई, फ्रेंड्स मतलब मित्र या दोस्त होता है, वर ओब्लाइज्ड मतलब बाध्य किए गए या एहसानमंद थे, टू गिव मतलब देने के लिए, समथिंग मतलब कुछ, एक्ट मीन्स कार्य होता है, चैरिटी मीन्स दान या पुण्य। तो but he stuck to his resolution, लेकिन वह अर्थात जो प्रधान डाकिया था अपने दृढ़ निश्चय पर अटल रहा। ही आस्क्ड मनी, उसने अपने कर्मचारियों से पैसे मांगे। ही हिमसेल्फ गेव, उसने स्वयं अपनी आमदनी के कुछ भाग दिया। And several friends of his were, और उसके बहुत सारे मित्र इस दान या पुण्य रूपी कार्य के लिए बाध्य किए गए, अर्थात उनसे पैसे लिए गए।
It was impossible for him to gather the hundred pesos, so he was able to send the farmer only a little more than half. तो इम्पॉसिबल मीन्स असंभव होता है, कठिन था। गैदर मतलब इकट्ठा करना, हंड्रेड पीसोस मतलब सौ पीसोस, सो मतलब इसलिए, एबल मीन्स योग्य होना, समर्थ होना, सेंड मीन्स भेजना, फार्मर मतलब किसान अर्थात लेंचो के पास, ओनली मीन्स केवल, लिटिल मतलब थोड़ा होता है, मोर देन हाफ आधे से कुछ अधिक। तो it was impossible for him to gather the hundred pesos, यह उसके लिए अर्थात प्रधान डाकिया के लिए सौ पीसोस को इकट्ठा करना बहुत ही कठिन था, असंभव था। तो so he was able to send the farmer only a little, इसलिए वह किसान के पास अर्थात लेंचो के पास आधे से कुछ अधिक ही पैसा भेज पाया। He put the money in an envelope addressed to Lencho and with them a letter containing only a single word as a signature, God. Put मतलब रख दिया, मनी मीन्स पैसे को, एन इन्वलप मतलब एक लिफाफे में, एड्रेस मतलब संबोधित करना या पते पर लिख दिया, टू लेंचो यानी लेंचो के नाम, विथ देम और उसके साथ ए लेटर और एक शब्द भी लिख देता है, कंटेनिंग मतलब बनाए रखना है, शामिल करना, ओनली मीन्स केवल, सिंगल मतलब एकमात्र, वर्ड मीन्स शब्द होता है, सिग्नेचर मतलब हस्ताक्षर। He put the money in an envelope, उसने पैसे को एक लिफाफे में रख दिया, एड्रेस टू लेंचो और लेंचो के पते पर भेज दिया, and with them a letter containing him a single word और उसके साथ सिर्फ या एकमात्र शब्द लिखा भगवान के हस्ताक्षर के रूप में गॉड, अर्थात उसने पत्र के ऊपर सिर्फ गॉड लिखा। अगला पैसेज देखते हैं दोस्तों। The following Sunday Lencho came a bit earlier than usual to ask if there was a letter for him. Following Sunday means अगले रविवार, केम मीन्स आ गया, ए बीट अर्लियर मतलब थोड़ा जल्दी या समय से पहले, यूजुअल मीन्स सामान्य साधारण होता है, आस्क मीन्स पूछने के लिए, फॉर हिम मतलब उसके लिए। तो the following Sunday Lencho came a bit earlier, अगले रविवार लेंचो साधारण या सामान्य समय से पहले ही आ गया, ये पूछने के लिए कि उसके लिए कोई पत्र आया है कि नहीं। It was the postman himself who handed the letter to him while the postmaster, experiencing the contentment of a man who has performed a good deed, looked on from the doorway of his office.
It was the postman मतलब डाकिया, हिमसेल्फ मतलब खुद, हु मतलब जो, हैंडेड मतलब दे दिया अर्थात हाथों में दे दिया, the letter means पत्र को, टू हिम मतलब उसको अर्थात लेंचो को। It was the postman himself मतलब यह डाकिया खुद उसने लेंचो के हाथों में पत्रों को दे दिया। वाइल मीन्स जबकि, पोस्टमास्टर मतलब जो प्रधान डाकिया था अर्थात जो डाकपाल था, एक्सपीरियंसिंग मतलब अनुभव कर रहा था, महसूस कर रहा था, कॉन्टेंटमेंट मतलब संतुष्टि, हु मतलब जो परफॉर्मेंस किया है या प्रदर्शन किया है, एक गुड डीड मतलब भला कार्य, नेक काम, लुक्ड ऑन मतलब देखता रहा, फ्रॉम डोरवे मतलब दरवाज़ा या द्वार पर, his office मतलब कार्यालय पे। वाइल the postmaster experiencing जबकि प्रधान डाकिया या डाकपाल एक संतुष्ट व्यक्ति की भांति अनुभव कर रहा था कि उसने कोई अच्छा काम किया है, ऑफिस के दरवाजे पर खड़े होकर देख रहा था। Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money, such was his confidence, but he became angry when he counted the money. Lencho showed मतलब दिखाना या प्रदर्शित करना, स्लाइटेस्ट मतलब लेश मात्र, जरा सा भी या हल्का सा भी, सरप्राइज मतलब आश्चर्य होता है, अचरज, सीइंग मतलब देखकर, मनी मीन्स पैसा, सच मतलब ऐसा, इस प्रकार का, his confidence मतलब विश्वास। तो Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. Lencho पैसे को देखकर उसे जरा सा भी या थोड़ा सा भी आश्चर्य नहीं हुआ। सच वाज his confidence, क्योंकि उसका ऐसा विश्वास था, अर्थात उसका ईश्वर के प्रति अटल विश्वास था। But he became angry when he counted the money, है ना, बिकेम मीन्स हो गया एंग्री मतलब क्रोधित, व्हेन मतलब जब, काउंटेड मतलब गिनती किया, गणना, गणना किया, मनी मीन्स पैसा या धन होता है। But he became angry when he counted the money, लेकिन वह अर्थात लेंचो ने जब पैसे को गिना या धन को गिना तो वह क्रोधित हो गया। God could not have made a mistake, nor could he has denied Lencho what he had requested. Denied मतलब मना करना, इनकार करना, मिस्टेक मीन्स गलती होता है, what means जो, he had requested मतलब आग्रह किया था, प्रार्थना किया था या मांगा था। God could not have made a mistake, भगवान कोई गलती नहीं कर सकते, nor could he had denied, और ना ही वो उन्होंने मना किया था, लेंचो what he had, Lencho ने जो उनसे पैसा मांगा था, जितना पैसा मांगा था।
Immediately Lencho went up to the window to ask for paper and ink. Immediately मतलब तुरंत, लेंचो वेंट मतलब गया, टू द विंडो मतलब खिड़की के पास, टू आस्क मतलब मांगने के लिए, paper and ink, paper means कागज़, इंक मीन्स स्याही अर्थात कलम और कागज़। Immediately Lencho went up to the window, तुरंत या एकाएक लेंचो खिड़की के पास कागज़ और स्याही मांगने गया। On public writing table he started to write with much wrinkling of his brow caused by the efforts he had to make to express his idea. On public, public मतलब सार्वजनिक होता है, राइटिंग टेबल मतलब लिखने वाली मेज़ अर्थात जहाँ लोग बैठ के लिखते हैं। स्टार्टेड मतलब प्रारंभ कर दिया, टू राइट मीन्स लिखना, मच मीन्स अधिक, रिंकलिंग मतलब सिकुड़ना होता है, ब्रो मीन्स भौं या माथा होता है, काज मीन्स के कारण, एफर्ट्स मीन्स प्रयास या कोशिश, एक्सप्रेस मतलब व्यक्त करना, आइडियाज़ मतलब विचार। ऑन पब्लिक राइटिंग टेबल उसने सार्वजनिक लिखने वाली मेज़ पर बैठ गया। ही स्टार्टेड टू राइट, उसने लिखना प्रारंभ कर दिया। With much wrinkling of his brow caused by effort he had make to express, जब वह अपने विचारों को व्यक्त करने के कारण, अत्यधिक प्रयास के कारण उसकी भौ या माथा बहुत अधिक सिकुड़ गया। अर्थात दोस्तों जब हम कोई चीज़ सोच कर लिखते हैं तो हम लोगों का जो माथा होता है आमतौर पर वो सिकुड़ जाता है। तो सेम ऐसे ही यहाँ पे लेंचो के साथ भी हो रहा है। When he finished he went to the window to buy a stamp which he licked and then affixed to the envelope with a blow of his fist. When मतलब जब, ही फिनिश्ड जब उसने समाप्त किया, फिनिश में समाप्त करना होता है। वेंट मीन्स गया, टू द विंडो मतलब खिड़की के पास, टू बाई मीन्स खरीदने के लिए, स्टैम्प मतलब डाक टिकट, विच मतलब जिसको, लिक्ड मीन्स चाटना होता है अर्थात जीभ से चाटना, देन मतलब तब, अफिक्स्ड मतलब चिपका दिया अर्थात चस्पा दिया, इन्वलप लिफाफे पर, with a blow, blow means प्रहार होता है या वार होता है, फिस्ट मतलब हथेली या घूंसा। When he finished he went to the window to buy a stamp which he licked. जब उसने समाप्त किया अर्थात जब वह पत्र लिख लिया तो he went to the window, तो वह खिड़की पर टिकट खरीदने के लिए गया, विच ही लिक्ड जिसको उसने चाटा, एंड then affixed और उसने उसे अर्थात उस डाक टिकट को अपने हथेली के प्रहार से या मुक्के से उसे लिफाफे पर चिपका दिया।
The moment that the letter fell into the mail box the postmaster went to open it. The moment means क्षण या समय होता है, पल होता है। दैट की द लेटर मतलब पत्र, फेल मतलब गिरा अर्थात पड़ा, इनटू द मेल बॉक्स मतलब डाक में, द पोस्ट मास्टर अर्थात प्रधान डाकिया, वेंट मतलब गया, टू ओपन मतलब खोलने के लिए। The moment that the letter fell into the जिस क्षण या जिस समय पत्र डाक में पड़ा तो उसी समय प्रधान डाकिया उस पत्र को खोलने के लिए गया। It said, इसमें कहा गया था। God of the money that I asked for only seventy peso reached me. God मतलब भगवान, ऑफ द मनी मीन्स पैसा या धन, दैट मीन्स जो, आई आस्क्ड फॉर जो मैंने आपसे मांगा था, ओनली मतलब केवल, सेवेंटी पीसोज मतलब सत्तर पीसोज, रीच्ड मी मतलब मेरे पास पहुंचा। तो गॉड ऑफ द मनी भगवान, जो पैसे मैंने आपसे मांगा था सिर्फ मेरे पास सत्तर पीसोज पहुंचा। Send me the rest since I need it very much. Send मतलब भेज दीजिए, मी मतलब मेरे पास, रेस्ट मतलब शेष या बचा हुआ, सिंस मतलब क्योंकि, नीड मतलब आवश्यकता है, वेरी मच मतलब बहुत अधिक। तो सेंड मी द रेस्ट तो मेरे पास शेष अर्थात थर्टी पीसोज मेरे पास भेज दीजिए। Since I need it very much क्योंकि मुझे इसकी बहुत आवश्यकता है। But don't send it to me through the mail because the post office employees are a bunch of crooks Lencho. But don't send लेकिन इसको मत भेजिए, मी मतलब मेरे पास, थ्रू मतलब के द्वारा, मेल मतलब डाक होता है, बिकॉज मीन्स क्योंकि, द पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़ मतलब डाकघर के कर्मचारी, बंच मीन्स समूह या झुंड होता है, क्रुक्स मतलब धूर्तबाज या बेईमान होता है। लेंचो आगे कहता है but don't send it to me through the mail, लेकिन आप इसे मेरे पास अर्थात पैसे को मेरे पास डाक के द्वारा मत भेजिए, बिकॉज द पोस्ट ऑफिस, क्योंकि डाकघर के कर्मचारी बेईमानों के समूह हैं या ये लोग धूर्तबाज हैं। दोस्तों इस प्रकार से आपका यह दूसरा chapter a letter to God समाप्त हो गया। और दोस्तों मैंने इस चैप्टर को यथासंभव अच्छे से अच्छे भाषा में पढ़ाने का प्रयास किया है ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ जाए। दोस्तों यदि यह प्रयास आप लोगों को अच्छा लगा हो, आप लोगों के एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से ज़रूरी हो, महत्वपूर्ण हो, तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।